नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपके एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है oppo A15 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में wallpaper kaise change kare सकते हैं, चाहे आपके गैलरी में वो वॉलपेपर हो या फिर आपने कोई डाउनलोड कर रखा है, तो दोनों तरीके से मैं यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे गैलरी ओपन करनी है और गैलरी में अगर आपने कोई फ़ोटो खींच रखी है, मान लीजिए ये वाली फ़ोटो है आपकी, तो इसको लगाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे चले जाना है टू डॉट पे और इसके बाद यहाँ पे आपको सेट एज वॉलपेपर पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको सेट एज पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपसे तीन ऑप्शन के लिए बोला जा रहा है, यहाँ पे आपको Lockscreen Wallpaper के लिए बोला जा रहा है, Homescreen wallpaper के लिए बोला जा रहा है और सेट बोथ, यानी कि होम स्क्रीन पे भी रहेगा और लॉक स्क्रीन पे भी रहेगा। तो यहाँ पे मैं इसको लॉक स्क्रीन पे चेंज करूँगी, पहले लॉक स्क्रीन पे मैं क्लिक कर दूँगी और इसके बाद बैक करके मैं आपको दिखा देती हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लॉक स्क्रीन पे ये वाली फ़ोटो आपकी सेव हो चुकी है। और यहाँ पे होम स्क्रीन की अगर चेंज करनी है तो होम स्क्रीन पे चेंज करने के लिए वही मेथड करना है। मान लीजिए आपको ऐसे दबा के रखना है स्क्रीन पे आपको और नीचे वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और ऐसे स्लाइड कर लेंगे तो और भी वॉलपेपर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है, जो मर्जी उस पर क्लिक कर लेंगे, जो सेट करना है वो वाला। और मोर वॉलपेपर पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने और भी ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी और यहाँ से आपके स्टैटिक वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं। तो आप इस पर क्लिक करेंगे और इसको अलाउ कर देंगे, एग्री कर देंगे। तो आपके सामने इस टाइप के और भी वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं जो भी इंटरनेट पे अवेलेबल होते हैं ओप्पो की तरफ से, तो आप इसमें से भी लगा सकते हैं। तो मान लीजिए अगर आपको ये वाला पसंद आ रहा है तो आप इस पर क्लिक करेंगे और डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। और अप्लाई पे क्लिक कर देंगे और सेट एज पे क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको होम स्क्रीन पे करना है तो होम स्क्रीन पे कर लीजिए, लॉक स्क्रीन पे करना है तो लॉक स्क्रीन पे कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं होम स्क्रीन पे करूँगी और इसके बाद आपको बैक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं होम स्क्रीन पे आपका वॉलपेपर चेंज हो चुका है दूसरा, और जो लॉक स्क्रीन पे चेंज किया था वो दूसरा है। तो इस टाइप से आप वॉलपेपर की सेटिंग कर सकते हैं अपने मोबाइल में। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।